दोस्तो नमस्कार हमेशा की तरह फिर से आपकी सिवा में आजरूँ मैं एक ऐसा गव जो सालों से बढ़ता ही जा रहा है और सूजन उसकी कम नहीं हो पार रही है कोई भी कारण हो सकता है लेकिन ठीप होने का कोई भी नाम नहीं था उस गव का वह घाव बढ़ता ही जा रहा तो यह जो हमारे मित्र हैं यह हमारे साथ काफी दुनों से रह रहे हैं और जड़ी गूटियों का काफी ग्यान प्राप्त हो चुका है तो इन्हों ने इस बेसरम इसको बोलते हैं बेसरम ही नाम इसका है यह हर रोग में बेसरम हो जाता है उसको रोग को ठीक करके ही मानता है तो किस तरीके से इन्हों ने इस पत्ते का प्रियुक किया और कैसे उस गाव को ठीक किया यह खुद अपने मूझ से बताएंगे कि देखिए मैंने इस पत्ते का अर्क जो दिन वर दिन उसको घाव पर डलवाया और जल्द से जल्द वह घाव भर गया जो घाव नासूर बन चुका था वह इस बेसरम के पौदे से वह घाव बिलकुल ठीक हो गया आज वह इंसान बिलकुल स्वस्त है और वह नजाने कितन कि दूआएं देता है कि जो बिना पैसे के जो नासूर भाव जो ठीक हो गया यह वही पौदा है इसका अर्क